चले सुरू ना चले देखे दिये गए पैटर्न का ध्यान पुरुवक अध्यान कीजिए और उस अंख्या का चैन कीजिए जो इसमें प्रश्णवाचक चिने की अस्थान पर आ सकती है यह क्वेश्चन है और यह देखे आपका मैट्रिक्स है मैट्रिक्स में क्या है पांच ग पड़ा ठीक होगा करम उपर से नीचे हो जाएगा अब हमको यह दिमाग लगाना है कि कुछ भी ऐसा किया जाए कि मतलब की इन दोनों के द्वारा 26 लाया जाए और 19 और 12 के द्वारा क्या लाए जाए पश्च पन लाया जाए ठीक है ऐसा कुछ दिमाग लगाना है यह ने दस कर दोनों ने हैं 15 किये अगर इसको पांस ट्याव 15 कर दें 15 में 11 जोड़ेंगा रचंडरी इन 19, 19 कितना हो जाएगा, 19, यह क्या होगा, 36 में से, जोणेंगे न, 9, 6, 15, 3, 1, 4, 5, क्या बात ही यानि की यानि की क्या होगा अब यहाँ पर दूसरा अंक दिया है यह दिया है यह दिया है अब आपको करना क्या है यह दिमाग लगाएंगे तो 25 सॉरी क्या है पांच गुड़े 3 पांच गुड़े 3 मुरावरी 11 है ठीक है? 25 है यहाँ पर तो अब तो ऐसा होगा नहीं ठीक है? अब आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि यहाँ पर जोड़े हैं हम यहाँ पर जोड़े हैं अब इसको 25 को इसमें से घटा दीजिए 89 माइनस 25 कितना आ जाएगा? 4 और यहाँ पर 7 में से 2 गया तो क्या आ जाएगा? 5 चाउवन आ गया चाउवन में काम करिए आप 3 का भाग देदीजिए क्योंकि यहाँ पर 3 का गुड़ा किये हैं तो 3 का भाग देदीजिए ठीक है? 3 कितना होगा? 3 करन 3, 3 अठे 24 यानि आपसा नमबर A से हो जाएगा ठीक है? अब देखिए यह तो एक तरीका होग लगाने का अब इसको आप दूसरी तरीके से लगाईए और दिमाग लगा कि लगाईए करेंगे क्या सुरू से ही यही कर दीजिए 26 माइनस 11 बराबर कितना जाएगा? 15 और 15 में 3 का भाग देदेंगे कितना जाएगा? 5 आजएगा आए वग नहीं आएगा ठीक है? सेकेंड 55 में से 55 में से 19 घटा दीजिए तो कितना आजएगा? 15 में से 9 गया 6 आगया और 4 में से गया तीन आगया और 3 से भाग देदेंगे कितना जाएगा? 12 आजएगा आगया? अब इसके बाद हम क्या करेंगे? 79 में से 25 घटा दीजिए आप तो कितना हो जाएगा? जितना होगा? 4 और 5 और 3 से भाग देदेंगे कितना जाएगा? 18 तब भी आपसा नमबर? 18 अब इसे क्या कि इस सवाल को आप जितने चाहे उतने प्रकार से लगाएगा? मतलब कि दिमाग लगाएगे और जैसे मन करेंगे बहुत सारे प्रकार हो सकते हैं ठीक है? चलिए अच्छी बात है एक क्वेशन का आया दिये गए वे नारेख में आयत नीले नेत्रवाले लोग है आयत जो है ये क्या है? नीले नेत्रवाले लोग है नीले नेत्रवाले लोग है नीले नेत्रवाले लोग है आयत में ठीक है? और क्या करते हैं? त्रिभू च्छांगुलियों वाले लोग ठेक है? च्छांगुलियों वाले लोग दर साते है और वृत डिमपल वालों को वृत जो है यह है डिमपल वालों को ठेक है? चलिए, आप करना क्या है, कि जिन लोगों की छांगुलियां हैं, छांगुलियां और नीले नेत्र हैं, पर कोई डिम्पल नहीं है, संख्याई A है, तो क्या है, छांगुलियां है, छांगुलियां हो गए ये, ठीक है, छांगुलियां हैं और नीले नेत्र हैं, बल्स, क्या है यह वाला डिम्पल वाला है और उस पर क्या कते हैं छे अंगुलियां है और छे अंगुलियां है नीले नियत्र है डिम्पल नहीं है तो डिम्पल वाला पुरा कार दिये ठेक है छे अंगुली वाला कार दिये और नीले नियत्र वाला क्योंकि यह दोनों है तो क्या हो जाएग तो एपराबर केतना हो जाए अठाइस हो जाएगा और क्या करते हैं युदि छ जी शॵफेल रीत बव्वर जोग जिनके देंपल हैं यानि छुली रुफ कांसे हो गया है छेंगली वाले ये हैं और इसमें साथ में डिम्पल होना चाहिए यह नीले नेतर नहीं होना चाहिए तो नीले नेतर देखे यहां तक हो गया पूरा ठेक है नीले नेतर यहां तक हो गया और यह क्या हो गया यह डिम्पल वाला भाग हो गया और यह क्या छेंगली वाला भाग ठेक है तो आसी कौन संख्या जो कि 6 अंगुलियों और डिंपल वाल दोनों में है वो है 15 ठेक है तो B बराबर क्या हो जाएगा 15 हो जाएगा A प्लस B बराबर 28 प्लस 15 कितना हो जाएगा 85 13 2 1 3 1 4 ठेक है 28 प्लस 15 हो जाएगा आपसर नंबर हमारा B जो है वो सही हो जाएगा ठेक है चले एक क्वेश्चन में क्या का है विकलपों में से अक्षरों के उस सही हो जन का चैन कीजिए जिससे नीचे दी गई इस रिंखला में रिक्त अस्थानों में करमिक रूप से रखे जाने पर स्रिंखला को पूर्ण करेगा ठीक है यह क्वेश्चन है अब स्रिंखला में देखे क्या अच्छर हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चुदर पंद्रह सोला सत्रह 18 अब 18 हो गय बबाई करें यह इसको जाबनाये तो हमको य नहीं आ रहा है तो तो क्या करेंगे हम 6-6 का पेर बनाएंगे यह गुड़नखन का नियाम होता है कि आप पहले पेरिंग करेंगे अब इसका पहले गुड़नखन करेंगे तीन-शह और ऐसे करके या कोई और रहेगा आठ है आठ है तो दो-दो कर सकते हैं चार कर सकते हैं जिससे की अंग आ जाये तब करना क्या है? यहाँ पर सिर्फ देखे, दो अंकायाद, य आ ही नहीं जा तिसरा अंग, तो हम लोग 6-6 का प्रेटर बनाएंगे. 1, 2, 3, 4, 5, 6 है? 6 हो गया. 1, 2, 3, 4, 5, 6 हो गया. खेखे, जलिए आभ इसको solve कैसे करेंगे, देखे. जिड के पहले यहां पर यक्स है यहां ना जिड के पहले यहां पर क्या है यह ना question में देखें क्या है जिड के पहले यक्स है ठीक है चले कोई नहीं और इसके बाद अगर च्छे का अंक बना है, तो Y के पहले क्या है देखें, यक्स है, Y के पहले क्या है यहाँ पर, तो यक्स है, तो आप यहाँ पर क्या करिए, Y के पहले यहाँ यक्स रख दीजिए, ठीक है, देखें क्या है, और उसके बाद, उसके बाद क्या है, जेड के बाद यक्स है, फिर ज जेड़ है, जेड़ के बाद फिर यक्स है, फिर जेड़ है, और यक्स के बाद फिर क्या है, देखें यहाँ पर इस्टार्टिंग में यक्स है, उसके बाद जेड़ है, यहाँ पर भी स्टार्टिंग यक्स है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो गया, यक्स जेड़ यक्स, यक्स, जेड, यक्स, तो क्या हो जाएगा, यक्स, जेड, यक्स हो गया, अब बचा क्या है यहाँ पर, देखें यहाँ पर यह इतना अंक बचा है, लाश्ट में क्या है, यक्स आया है, उसके पले क्या आया है, यक्स आया है, अब देखें सब मिलाएए इसको, यक्स, यख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष झाल झाल